ठगेश नाम का एक काफी famous YouTuber है जिसको आप लोग जानते ही होगे वो कुछ दिन पहले रजद दलाल पे रोष्ट बनाता है अब रजद दलाल एक नमबर का घटिया और नीच आदमी है जिसके बारे हम आगे बात करेंगे ठगेश रजद दलाल के रोष्ट में एक बात बोलता है पदा नहीं मैं को लग रहा था ये वीडियो बनाना चीए कोई बोल नहीं रहा है कोई एड्रेस नहीं काता है कोई ये questions उससे पूछ नहीं रहा है तो मैं को लगा मिरको पूछना चीए इस बात को सुनने के बात मुझे लगा या सही बात है गलत के खिलाफ ये stand तो ले रहा है अदमी और बाद में situation ऐसी हो गई कि ठगेश को ही रजद दलाल से माफी माफी मांगनी पड़ गई दोनों हाथ जोड़ते पुटा बढ़ एक वही माफी मांग ले सबसे बात में फिर ये रिवील हो गया कि भाई ये तो पूरा का पूरा एक ड्रामा था तो लफडा सेंट्रल के लिए कोई कि नीचे गिर सकता है रजद दलाल एक ऐसा आदमी है जो अपनी गाड़ी को दूसरों की गाड़ी में ठोक देता है क्योंकि खुद के पास तो हराम का पैसे है दूसरों के मेहनत के पैसे की क्या ही वैल्ली है और ये उन में से है जो लोगों को बुली करने में विश्वास रखता है काल पकड़ के सौरी बोल पकड़ के सौरी बोलता कैमरा रख साइड में दोनों कान दोनों हातों से पकड़ बाल से ही गर पहले तर्कड़ेगा तुन बहुत टाइम है कंगी लेग और नीचे जा नीचे टच करना है एक दो तीन चार पांच छे रात आठ नों लास वाली होल्ट कर मैं दस तक गिनूंगा एक दो तीन चार पांच छे साथ सवा आठ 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 औने नों नों नाइन पॉइंट वन नाइन पॉइंट टू और लोग इस बात पर तालियां भी बजाते हैं कि भाई ये तो ऑनलाइन बुली है क्या जबरदस्त आदमी है और इसकौर्स रजट दलाल उनमें से है जो बुली करने के नाम पर धर्म का कार्ड इस्तमाल करता है तीन बाबा थे घर में थे तीनों मेरे पर अटेक करके मेरे को मार भी सकते थे मार सकते थे पर बात महां पर धर्म कि थी मैंने धर्म के लिए उसमें कहां से स्क्रिप्टेट हुआ जब इस तरीके के लोगों को बचाना पड़ जायेगा जब इनसे पूछा गया कि इतनी तेज गाड़ी क्यों चलाते हो तो इतना बढ़िया आंसर दिय होगा है जो एक नॉर्मल आदमी का अथसे की स्पीर पे होगा तो इसमें मेरे लिए एडवांटेज है न वो उपर वाली की मेरे पी एक ब्लेसिंग है या मैंने अपने में अपने मेंटल एसपेक्ट पर उतना काम कर रहा है अपने रिफ्लेक्स पे कि मैं इतनी चल्ड़ी मतलब इससे हाई आईक्यू आंसर सुने यार जमाने बीट गए वोटे बच्चे वो मुझसे कुछ अच्छा ही ले पाए अच्छी चीज यह सिका रहे है कि दूसरों की बीवियों के बारे में बद्दी बाते कैसे बोलते हैं आपकी बीवी का स्यादी से पहले जो बॉइफ और जिसके साथ शादी हुई है ना सो त्रे टाइम चाहर बर सोचोंगे सो किसके साथ रहा हूं यह मेरी बीवी है है और इनसे ओनलाइन दिखावती लफड़ा जितना मर्जी करवालो एक लाख अटतर अजार लोग देख रहे हैं और भी देखिए हैं पब्लिकली बोल रहा दोनों बैठे हैं यहां पर इनका जो भी मैटर का आपस में वह सोल हो गया है तारी उट पटांग बाते बोलके फिर मैटर इनका सौल भी हो जाता है चलो कम से कम इस चीज के लिए साथ में को जेल तो हुई थी बार या आदमी यार तोल ब्रेक कर देता है मतलब ऐसी ऐसी हरकतों के बाद इस आदमी को जेल कैसी नीवी मेरे यह समझ के बाहर है और सच बता रहा हूं यह वीडियो मैंने रजद दलाल के लिए बनाई ही नहीं वह तो है ही घटी आदमी बहुत सी कॉंट्रोवर्सी हो गई बट कभी भी इस बारे में वीडियो बनान रजद दलाल का रोस बनाया तो उसमें ही अपनी स्ट्राटेजी बता दी कि वो क्या करने वाला है मतलब यह लोग का सही हां स्क्रिप्टेड लफडे करो वन मिलियन फॉलोवर्स बढ़ा लो सब और फिर सब मिलके प्रमोशन करो पैसा ही पैसा मजे ही मजे और एक तबह इत तरीके से कच्रे में डाल दी है और लिटरली यार यह इंटर्वीव वाली जो वीडियो थी यह देखके तो मेरा आधा खून ही जल गया जैसे कितना बढ़िया काम करा हो लोगों को बुली करके और एक तो भाई यह सटे बाजी की एड अरे तो पुरी टाइम में इंडिया क अपो की विनिंग भी जाएगा बंद कर दे भाई प्लीज बंद कर दे यह सब बहुत जादा ज़रूरी था विकाज यह शो का पहला एपिसोड था इन सब को जानना कि यह शो आ रहा है कि यह बहुत पैसे लगे है वह काम लगा इस शो पर इप्वाटन था इस शो का पहला अच्छा याभी बहुत पैसे लगे हैं तो मैंने गू भी खा लेना अपना चैनल चलवाने के लिए और भाई ओडशिटीस आदमी की ऐसी ऐसी चीजों पर हसने की यूटीब चैनल बेज दो पचाश लाग रहे हैं उस पर बिट कोईन की फिर वो चलेंगे हैं है ओके पचा जूट बोल रहा है जूट बोल रहा है पचास लाग की डील हुई है मतलब इतने बड़े-बड़े स्कैम हो रहे हैं देखके हाहा कितनी अच्छी बात हुई है तो या रजब दलाल को तो अब पुलिस अल्रेडी सिखा चुकी है तो उसके बारे में वैसे भी पहले बोलने क और अब भी बोलने का कोई फाइदा था नहीं ठगेश जैसे घटिया यूट्यूबर्स को भी प्लीज यार फॉलो करना बंद कर दो ये व्यूज और क्लाउट के लिए कुछ भी कर सकते हैं सच में